नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं Elementor Pro सीरीज के चौथी video में। दोस्तों आज के video में हम जानेंगे एलिमेंटर के Flip Box एलिमेंट के बारे में। चलिए पहले देख लेते हैं Flip Box एलिमेंट से क्या-क्या डिजाइन क्रिएट हो सकते हैं। यहाँ पर मैं Elementor Flip Box की मदद से दो अलग-अलग शेप क्रिएट किया हूँ और अगर मैं इसके ऊपर माउस ले जा रहा हूँ तो ये फ्लिप हो रहा है और एक दूसरे कंटेंट यहाँ पर ओपन हो रहा है और ये सेम इफेक्ट और सेम कंटेंट हमें इसमें भी देखने को मिलेगा। लेकिन आप देख सकते हैं इसमें एक थ्री डी इफेक्ट है। ये जो शेप्स हमने क्रिएट किए हैं इसके बैकग्राउंड में इमेज है, इसके सेंटर में एक इमेज है। आप चाहे तो इसमें आइकॉन भी डाल सकते हैं या फिर इमेज को वो हटा भी सकते हैं। उसके बाद इसके नीचे एक टाइटल है और एक डिस्क्रिप्शन डालने की जगह है। और अगर मैं इसको फ्लिप करता हूं तो इसके भी बैकग्राउंड में इमेज डालने की जगह है, जहां पर मैं एक जीआईएफ इमेज दिया हूं और यहाँ पर एक टाइटल है, इसके बाद डिस्क्रिप्शन है और यहाँ पर एक कॉल टू एक्शन का बटन है और ये सेम एलिमेंट यहाँ पर भी है। और इसके नीचे ये जो इमेज है और इसके अंदर जो लैपटॉप है, मैं इस लैपटॉप के स्क्रीन में एलिमेंटर के फ्लिप एलिमेंट को यूज किया हूँ। तो ये पहले लैपटॉप के स्क्रीन में कुछ डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा है ऑनलाइन कोर्स का। जब मैं इसके ऊपर कर्सर ले जा रहा हूँ तो यहाँ पर एक कॉल टू एक्शन का बटन अपीयर हो रहा है। और यहाँ पर मैं कुछ सैंपल क्रिएट किया हूँ, इसमें डिफरेंट डिफरेंट ट्रांजैक्शन इफेक्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम ये जो Flip Box एलिमेंट है इसको हमारे डिजाइन के हिसाब से बहुत ही क्रिएटिवली इसको यूज कर सकते हैं। तो इसको कैसे यूज किया जाता है और इसमें क्या-क्या कस्टमाइजेशन हम कर सकते हैं, तो चलिए आगे देखते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे एलिमेंटर फ्री सीरीज के पिछले video नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके वो video देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक ब्लैंक पेज ओपन कर लिया हूँ और अभी मैं यहाँ पर एक सिंगल सेक्शन क्रिएट करूंगा और ये जो सेक्शन का हाइट है इसको मैं कर लेता हूँ फिट टू स्क्रीन। सेक्शन के बैकग्राउंड में मैं एक इमेज इंसर्ट करूंगा। ओके, तो यहाँ पर ये बैकग्राउंड इमेज मैं सिलेक्ट कर लिया और अभी ये जो कॉलम है इसको मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ। यहाँ पर टू कॉलम्स है और हम इस कॉलम के अंदर एलिमेंटर के जो Flip Box एलिमेंट है उसको यहाँ से ड्रॉप करूंगा और यहाँ पर ड्रॉप करूंगा। तो ये Flip box का डिफॉल्ट टेम्पलेट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बाएं तरफ की पैनल में फ्रंट सेक्शन ओपन हो चुके हैं और अगर मैं इसको क्लोज कर देता हूं तो आपके सामने ये पूरा इमेज क्लियर हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कंटेंट के लिए हमारे पास तीन ऑप्शन है, एक है फ्रंट, एक है बैक और एक है सेटिंग। ये जो फ्रंट सेक्शन है इसमें ये Flip box का जो विजिबल सेक्शन रहता है उसको हम कस्टमाइज कर सकते हैं, उसमें हम कंटेंट डाल सकते हैं। बैक में ये फ्लिप होने के बाद ये जो कंटेंट एरिया है इसका कंटेंट हम एडिट कर सकते हैं और सेटिंग में ये जो Flip box है इसका ओवरऑल कुछ सेटिंग यहाँ पर दिया गया है। तो हम एक के बाद एक देखेंगे। पहले हम ये फ्रंट सेक्शन ओपन कर लेते हैं तो पहले जो है वो है कंटेंट। कंटेंट में यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है वो है ग्राफिक्स एलिमेंट। ग्राफिक एलिमेंट में हमारे पास तीन ऑप्शन है। एक है हम इस ग्राफिक एलिमेंट को ऑफ कर दें, डिसेबल कर दें तो इसमें कुछ भी नहीं दिखाई देगा, या फिर हम यहाँ पर इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए अगर मैं इस इमेज आइकॉन पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर एक इमेज बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ से हम कोई भी इमेज चूज कर सकते हैं। ये हार्ट साइन चूज कर लेता हूँ, ओके। और ये जो इमेज साइज है इसको मैं यहाँ पर स्टाइल में जाके इसका जो इमेज साइज है इसको मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। ये मैं आपको बाद में और भी डिटेल में बताता हूँ। तो यहाँ पर इमेज डालने की जगह है और नीचे है इमेज का साइज, इमेज का रेजुलेशन जो है वो आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैं इसको लार्ज कर लेता हूँ, लार्ज, ओके, 768। और यहाँ पर नीचे है जो टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, तो हम यहाँ पर इस टाइटल को एडिट कर सकते हैं, ओके। और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपका डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट डालने की जगह है। मैं ये जो सैम्पल टेक्स्ट है इसको मैं रिपीट कर देता हूँ। आप अपने हिसाब से कोई भी टेक्स्ट डाल सकते हैं। तो ये हो गया हमारा फॉन्ट सेक्शन के कंटेंट ऑप्शन। अभी हम देखेंगे ये फॉन्ट का जो बैकग्राउंड है इसमें क्या क्या ऑप्शन है। तो मैं बैकग्राउंड पर क्लिक किया और आप देख सकते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड टाइप आपको एक क्लासिक और एक ग्रेडियंट है। तो क्लासिक के अंदर इमेज डालने की जगह है, या फिर आप किसी भी क्लासिक कलर जो सिंगल कलर होता है उसको आप चूज कर सकते हैं आपके हिसाब से। मैं यहाँ पर एक इमेज इंसर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इमेज ऐड कर दिया हूँ और यहाँ पर ये इमेज का जो पोजीशन है मैं इसको सेंटर सेंटर कर देता हूँ। यहाँ पर इसको अटैचमेंट जो है इसको डिफ़ॉल्ट रखता हूँ, रिपीट जो है इसको नो रिपीट कर देता हूँ और साइज जो है मैं इसको कर देता हूँ कवर। और यहाँ पर आप चाहे तो बैकग्राउंड ओवरले भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके नीचे बैकग्राउंड ओवरले डालने की जगह है। यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा इसको लाइट कर देता हूँ और इसका जो ओपेसिटी है इसको मैं यहाँ से घटा सकता हूँ, या फिर मैं इसका डार्कनेस थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ, इसका ओपेसिटी थोड़ा सा घटा सकता हूँ, ओके। लेकिन ये जो हार्ट साइन है ये बहुत ही डल लग रहा है, तो मैं इसमें एलिमेंटर का लोगो ऐड कर देता हूँ, एलिमेंटर, ओके। तो ये हो गया फॉन्ट सेक्शन, इसका कंटेंट ऑप्शन और यहाँ पर बैकग्राउंड। तो अभी हम ये जो बैक सेक्शन है इसको कस्टमाइज करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पर बैक सेक्शन को ओपन कर लिया और यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है वो है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, मतलब इसमें ग्राफिक्स एलिमेंट डालने की जगह नहीं है, तो हम ये टाइटल को यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। और ये जो डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट है मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ और इसके नीचे ये बटन टेक्स्ट है जो यहाँ पर डिफॉल्ट क्लिक here है।
इसको मैं कर दिया गेट इट नाउ. और अगर आपको इसमें बटन नहीं चाहिए तो सिंपली आप ये जो टेक्स्ट है इसको आप डिलीट कर दीजिए, तो ये बटन जो शो कर रहा है वो डिलीट हो जाएगा और आप यहाँ पर टेक्स्ट डालेंगे तो ये बटन अपीयर हो जाएगा। और इसका जो ये बॉर्डर है, बैकग्राउंड है, ये आप स्टाइल में जाके चेंज कर सकते हैं। और इसके नीचे इस बटन में लिंक डालने की जगह है, तो मैं यहाँ पर एक इंटरनल पेज लिंक दे देता हूँ, गैलरी। लिंक डालने के बाद यहाँ पर और एक ऑप्शन अपीयर हो गए हैं, वो है अप्लाई लिंक ऑन, जो डिफ़ॉल्ट बटन ओनली है। मतलब ये जो लिंक हमने डाले हैं, अगर यूजर्स बटन में क्लिक करेंगे तो ही ये लिंक ओपन होगा या फिर उसको उस लिंक पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। लेकिन आपके पास और एक ऑप्शन है, वो है होल बॉक्स। मतलब अगर यूजर्स इस बॉक्स के कहीं पर भी क्लिक करेगा तो उसको रिडायरेक्ट किया जाएगा इस लिंक पे। तो मैं इस एग्जांपल में बटन ओनली को रखता हूँ। तो ये हो गया हमारा बैक साइड का ये कंटेंट ऑप्शन, और इसके बैकग्राउंड ऑप्शन में भी सेम है। आप बैकग्राउंड टाइप में क्लासिक या फिर ग्रेडियंट चूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लासिक पर क्लिक किया और इसके अंदर मैं एक जी I F image ले लूँगा। यहाँ पर ये जो जी I F image है इसको मैं कर देता हूँ इंसर्ट। ये जो जी I F image है ये ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड इमेज है, इसीलिए ये जो डिफ़ॉल्ट कलर है वो अभी शो कर रहा है। तो मैं डिज़ाइन के हिसाब से इसको थोड़ा सा वाइट कलर दूंगा ताकि ये हमारे जो डिज़ाइन है उसके साथ अच्छे दिखे। ओके, वाइट बैकग्राउंड की वजह से ये जो डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट था और ये जो बटन था वो अभी नहीं दिख रहा है, तो हम स्टाइल में जाके उसका कलर चेंज करेंगे तब वो अपीयर हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम चलिए देख लेते हैं कि इसके नीचे ये सेटिंग एरिया है इसमें क्या ऑप्शन है। तो इसमें आपको ये जो टोटल बॉक्स है इसका हाइट और यहाँ पर बॉर्डर रेडियस और यहाँ पर ये जो फ्लिप इफेक्ट है इसको कंट्रोल करने की, इसको कस्टमाइज करने की ऑप्शन दिया गया है। तो मैं अगर इसको रखता हूँ फोर हंड्रेड, तो देखिए ये जो बॉक्स है इसका शेप थोड़ा सा चेंज हो गए हैं। और यहाँ पर ये जो बॉर्डर रेडियस का हैंडल है, अगर मैं इसको एडजस्ट करूँगा तो आप देख सकते हैं ये जो कॉर्नर है इसका शेप चेंज हो जाएगा, इस कॉर्नर थोड़ा सा राउंड हो जाएगा। और इस बॉर्डर रेडियस की मदद से हम इस शेप को सर्कल बना सकते हैं। वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ कैसे हम सर्कल शेप बना सकते हैं। तो मैं इसको टेन रखता हूँ, थोड़ा सा कर्व हो। और यहाँ पर है ये फ्लिप इफेक्ट जो डिफ़ॉल्ट फ्लिप है, मतलब यहाँ पर ये फ्लिप हो रहा है और ये जो डायरेक्शन है वो है अप। तो अगर मैं इसको डाउन करता हूँ तो अभी ये फ्लिप कुछ ऐसा दिखेगा। देखिए ये यहाँ पर डाउन साइड में हो रहा है। अगर मैं इसे राइट करता हूँ तो अभी ये ऐसे दिखेगा।
और लेफ्ट करता हूँ तो ऑब्वियसली इसमें रिवर्स इफेक्ट आपको दिखाई देगा, ऐसे दिख रहा है। ओके, और यहाँ पर ये है थ्री डी डेप्थ। अगर मैं यहाँ पर थ्री डी डेप्थ ऐड करता हूँ तो ये जो बॉक्स यहाँ पर फ्लिप हो रहा है उसमें आपको थ्री डी इफेक्ट आपको दिखाई देगा। ऐसे ये दिख रहा है। जब मैं इसमें वो सर्कल शेप बनाऊंगा तब ये थ्री डी इफेक्ट आपको और भी अच्छे से दिखाई देगा। मैं इसको फिलहाल ऑफ कर देता हूँ। फ्लिप के अलावा हम यहाँ पर और क्या इफेक्ट देख सकते हैं, यहाँ पर है स्लाइड। अगर मैं स्लाइड करता हूँ तो ये ऐसे दिखेगा। ये जो स्लाइड इफेक्ट है मैं इसको इस डिजाइन में यूज किया था, आप देख सकते हैं। और स्लाइड में भी आप लेफ्ट राइट अप डाउन ये चार ऑप्शन आपके पास है। इसके बाद है पुश, और पुश में भी ये जैसे ये एक स्लाइड दूसरे को यहाँ पर पुश कर रहा है, ऐसे एक इफेक्ट है। और यहाँ पर भी चार ऑप्शन है। इसके नीचे जूम इन है, तो अगर मैं जूम इन को करता हूँ तो हमारे वो लेफ्ट राइट का ऑप्शन डिसेबल हो जाएगा, लेकिन इसमें आपको ऐसे एक इफेक्ट दिखाई देगा। जूम इफेक्ट में ये जो हमारा बैक सेक्शन है वो ऐसे जूम होते हुए यहाँ पर अपीयर होगा जब भी हम कर्सर इस सेक्शन के अंदर ले जाएंगे। और यहाँ पर जूम आउट है, ऑब्वियसली ये एक रिवर्स इफेक्ट है जो जूम इन में हमने देखा था। तो यहाँ पर ये जो फॉन्ट सेक्शन है वो ऐसे डिसेबल हो रहा है और लग रहा है कि ये जूम आउट हो रहा है। और यहाँ पर फेड है, मतलब जब भी हम कर्सर इसके ऊपर ले जाएंगे तो ये हमारा पहला सेक्शन है वो धीरे से यहाँ पर डिसेबल हो जाएगा। तो चलिए अभी हम देख लेते हैं स्टाइल टैब में क्या क्या ऑप्शन है। तो स्टाइल में हम यहाँ पर क्लिक कर दिया और स्टाइल में इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रंट और बैक ये दो सेक्शन है। हम ये दो सेक्शन के लिए अलग-अलग से स्टाइल को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो स्टाइल में फॉन्ट सेक्शन के जो पहला ऑप्शन है वो है पैडिंग, मतलब ये जो फॉन्ट सेक्शन का कंटेंट एरिया है इसका पैडिंग आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसको हंड्रेड कर देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर कंटेंट के सराउंडिंग बहुत सारे स्पेस क्रिएट हो गए हैं। तो मैं इसको डिफॉल्ट कर देता हूँ। इसके नीचे है अलाइनमेंट। इस बॉक्स के अंदर जितने सारे एलिमेंट हैं इसको हम अलाइन कर सकते हैं। डिफॉल्ट ये सेंटर में है, हम इसको लेफ्ट या फिर राइट में अलाइन कर सकते हैं। इसके नीचे है वर्टिकल पोजीशन। फॉन्ट एरिया के जो टोटल कंटेंट है उसका पोजीशन हम वर्टिकली टॉप, मिडिल या फिर बॉटम में हम एडजस्ट कर सकते हैं। डिफॉल्ट ये मिडिल रहता है और हमें मिडिल ही चाहिए। जब हम फ्रंट सेक्शन में स्पेसिफिक किसी एलिमेंट के ऊपर काम करेंगे, मतलब सिर्फ एक लोगो रखेंगे या फिर किसी भी एलिमेंट को रखेंगे, तब हमें ये जो वर्टिकल पोजीशन है इसका जरूरत पड़ता है। इसके नीचे है बॉर्डर टाइप, मतलब ये जो हमारा फॉन्ट पैनल है अभी तो कुछ बॉर्डर नहीं दिख रहा है, तो हम चाहे तो इसमें बॉर्डर ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए अगर हम यहाँ पर सॉलिड कर देते हैं, सॉलिड बॉर्डर, और इसका विड्थ मैं कर देता हूँ फाइव। देखिए यहाँ पर एक बॉर्डर ऐड हो जाएगा। मैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, इसको कर देता हूँ रेड या फिर एलिमेंटर की कलर की जैसा।
तो अभी आप देख सकते हैं इसके सराउंडिंग एक बॉर्डर यहाँ पर क्रिएट हो गए हैं। तो हम यहाँ पर बॉर्डर ऐड कर सकते हैं और बॉर्डर में आप सॉलिड, डबल्ड, डॉटेड, डैश्ड और ग्रोव, ये इतने सारे ऑप्शन हैं। आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से कुछ भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 5 पिक्सल का बॉर्डर ऐड कर दिया और इसके नीचे ये जो हमने सेंटर में इमेज डाले हैं, मतलब एलिमेंटर के लोगो जो डाले हैं, उसको एडजस्ट करने के लिए कुछ ऑप्शन है। अगर हम यहाँ पर किसी आइकॉन को डालते तो ये ऑप्शन ऑब्वियसली अलग होता। मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं ये इस एग्जाम्पल में जो बुक आइकॉन डाला हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर वो इमेज नहीं दिखा रहा है, यहाँ पर आइकॉन दिखा रहा है। और यहाँ पर आइकॉन का स्पेसिंग, इसका प्राइमरी कलर, इसका साइज और आइकॉन का रोट एंगल क्या रहेगा, उसको कस्टमाइज करने के ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। तो मैं यहाँ पर फिलहाल इमेज यूज़ कर रहा हूँ। तो इमेज के लिए यहाँ पर स्पेसिंग है, मतलब इमेज के और नेक्स्ट जो एलिमेंट है उसके बीच का स्पेसिंग, और मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। और यहाँ पर साइज़ है, इमेज का साइज़ मैं तो पहले से इसको थोड़ा सा एडजस्ट किया था। अगर चाहे तो हम डिज़ाइन के हिसाब से अब भी इसको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं इसको रखता हूँ 25, ओके। और इसके नीचे है इमेज का ऑपेसिटी। तो अगर मैं यहाँ पर ऑपेसिटी को थोड़ा सा घटाऊंगा तो ये इमेज जो है वो बैकग्राउंड के साथ ब्लेंड हो जाएगा। तो मैं इसको एक ही रखता हूँ। अभी इसके नीचे है बॉर्डर टाइप, मतलब ये जो इमेज है हम चाहें तो इसमें भी बॉर्डर ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं अगर यहाँ पर सॉलिड सिलेक्ट करता हूँ और इसमें हम 5 पिक्सल का बॉर्डर देता हूँ और इसमें मैं वाइट कलर का बॉर्डर देता हूँ, तो देखिए आप यहाँ पर विजिबल दिखाई देगा। इसके नीचे है बॉर्डर रेडियस, और अगर मैं इसको एडजस्ट करूँगा तो ये जो शार्प एज है बॉक्स का वो यहाँ से कार्व हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा इसको कार्व कर देता हूँ। तो फिलहाल ये जो बॉर्डर है मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ। तो अभी इसके नीचे है टाइटल को कस्टमाइज करने के ऑप्शन। तो यहाँ पर टाइटल टेक्स्ट का जो कलर है मैं इसको ऑब्वियसली व्हाइट कर लूँगा और इसका जो टाइपोग्राफी है मैं इसको यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मेशन है इसको कर लूँगा अपर केस। इसका साइज मैं थोड़ा सा बढ़ाऊंगा थर्टी थर्टी, ओके। और इसका जो वेट है मैं इसको कर लूँगा 700। और इसके नीचे डिस्क्रिप्शन का जो टाइपोग्राफी है और टेक्स्ट कलर है उसको कस्टमाइज करने के ऑप्शन दिया गया है। तो हम ज़्यादा कुछ कस्टमाइज नहीं करेंगे, सिर्फ इसका कलर हम थोड़ा सा ग्रे कर देंगे, ओके। और ये टाइपोग्राफी सेम है जैसे एलिमेंटर के टाइपोग्राफी में रहता है, लेकिन हम इसको चेंज नहीं करेंगे फ़िलहाल के लिए। तो ये हो गया हमारा फॉन्ट जो एरिया है उसका डिज़ाइन। अभी हम देखेंगे जो बैक का साइड है, बैक पैनल, उसमें क्या क्या ऑप्शन है। तो उसमें यहाँ पर सेम ऑप्शन है जो फॉन्ट में था। यहाँ पर पैडिंग एरिया है, अलाइनमेंट है, वर्टिकल पोजीशन है, बॉर्डर टाइप है। हम बॉर्डर टाइप को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सॉलिड बॉर्डर और 5 पिक्सल और यहाँ पर हमने 20 कलर जो है हम इसको फॉन्ट बॉर्डर के साथ सेम रखेंगे। तो ये हो गया कलर। और इसमें भी ये जो हमारा टाइटल है इसका स्पेसिंग हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ये देखिए। और यहाँ पर टाइटल का जो टेक्स्ट कलर है इसको मैं बॉर्डर कलर के साथ सेम रखूँगा। और टाइटल का जो टाइपोग्राफी है इसमें मैं इसको कर दूंगा 35 और इसका वेट मैं कर दूंगा 700। और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन का जो कलर था मैं इसको थोड़ा सा चेंज करूंगा ताकि ये विजिबल हो। देखिए अभी ये विजिबल हो रहा है, दिख रहा है। और इसका टाइपोग्राफी में थोड़ा सा साइज का बढ़ाऊंगा। अभी ये जो बटन अभी नहीं दिख रहा है, आ, पहले उसको विजिबल कर ले, मतलब इसका जो टेक्स्ट कलर है, बॉर्डर कलर है, इसको मैं थोड़ा सा पहले कर देता हूँ। और इसमें भी हम सेम कलर रखेंगे। देखिए अभी विजिबल हो रहा है। और टेक्स्ट कलर जो है इसको भी मैं सेम रखूँगा। ओके, गेट it now. तो यहाँ पर ये बटन को एडजस्ट करने के लिए कुछ ऑप्शन है, जो है पहला ऑप्शन है साइज। तो यहाँ पर स्मॉल, मीडियम, लार्ज ऐसे दिया है, मैं इसको मीडियम करूँगा। और टाइपोग्राफी जो है बटन के टेक्स्ट का उसको भी मैं थोड़ा सा चेंज करूँगा। मैं इसका ट्रांसफॉर्मेशन कर लूँगा अपर केस। तो गेट it now ऐसे दिख रहा है। और इसका जो वेट है वो भी मैं थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, इसको कर दूंगा 500। ओके, इसके नीचे है बटन जो है इसके टेक्स्ट कलर, बैकग्राउंड कलर और बॉर्डर कलर को कस्टमाइज करने के ऑप्शन। आपने देखा ये जो टेक्स्ट कलर है मैं इसको बॉर्डर कलर के साथ सेम कर दिया और ये बटन का जो बॉर्डर कलर है मैं उसको भी सेम कर दिया, ये बॉर्डर कलर। और बैकग्राउंड कलर डिफॉल्ट ट्रांसपेरेंट है। अभी बटन में कोई होवर सेटिंग नहीं किया गया है तो हम इसमें होवर सेटिंग करेंगे। तो होवर में हम पहले ये बैकग्राउंड कलर को चेंज करेंगे। यहाँ पर जो बॉर्डर कलर हमने चूज किया था उसको ही दे देता हूँ। ओके, और टेक्स्ट कलर जो है उसको मैं कर देता हूँ व्हाइट और बॉर्डर कलर यहाँ पर कुछ नहीं रहेगा। तो अभी अगर मैं यहाँ पर कर्सर ले जाऊंगा तो अब देखिए ये ऐसे चेंज हो रहा है। ओके, अगर आपको बॉर्डर विड्थ चेंज करना है तो आप यहाँ पर इसका विड्थ मेंशन कर सकते हैं। जैसे अगर मैं 10 कर दूंगा तो ये थोड़ा ठीक हो जाएगा और अगर मैं यहाँ पर इसको 0 कर देता हूँ तो ये जो बॉर्डर है वो गायब हो जाएगा। और आप विदाउट बॉर्डर ये कॉल टू एक्शन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको डिफ़ॉल्ट रखता हूँ। और यहाँ पर है बॉर्डर रेडियस, मतलब अगर हम इसको एडजस्ट करेंगे तो ये बॉर्डर का जो शार्पनेस है वो अभी कार्व हो जाएगा जैसे यहाँ पर हुआ है। तो स्टाइल टैब में यही कुछ ऑप्शन है इस एलिमेंट को कस्टमाइज करने के लिए। ओके, तो अभी हम जल्दी से देख लेते हैं कि हम ये जो Flip box है इसको हम कैसे सर्कल बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं ये जो Flip box एलिमेंट है इसको मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा और पहले मैं इसका जो सेटिंग है इसको मैं कर देता हूँ 400। बॉर्डर रेडियस जो है इसको मैं कर देता हूँ 200 और इसमें हम थोड़ा सा पैडिंग ऐड करेंगे जो है 63 पिक्सल।
ठीक है, तो देखिए ये अभी राउंड शेप हो गया है। और ये जो एडजस्टमेंट है ये आपको अपने हिसाब से करना पड़ेगा, एलिमेंट के हिसाब से। तो इसको मैं पहले कर लेता हूँ मिडल। ओके, तो ये हमारा जो राउंड जो शेप था वो क्रिएट हो गए हैं। तो अभी हम पहले ग्राफिक्स एलिमेंट में ये जो इमेज है यहाँ पर हम एक GIF image insert करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है इसको मैं हटा देता हूँ और इसको साइज में कर देता हूँ फुल, और यहाँ पर लिखता हूँ अप टू 50% ऑफ, और इसका बैकग्राउंड जो है मैं इसको कर देता हूँ ब्लैक। ओके, अभी हम जाएंगे इसके बैक में और यहाँ पर हम सिर्फ ये क्लिक बटन रखेंगे। तो इसके लिए टाइटल को हटा देता हूँ, डिस्क्रिप्शन जो है इसको भी मैं हटा देता हूँ, और इसका बैकग्राउंड कलर जो है मैं इसको कर लूँगा येलो। ये कॉन्टैक्ट में लिखूँगा शॉप नाउ. हम ये शॉप नाउ टेक्स्ट के बाद एक राइट एरो इंसर्ट करेंगे। तो उसके लिए हम गूगल में सर्च करेंगे यूनिकोड एरो, और यहाँ पर यूनिकोड सिंबल जो यहाँ पर आपको शो कर रहा है, आप यहाँ से एक यूनिकोड एरो को यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। तो मैं इस एरो को यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। ओके, और ये जो एरो साइन है मैं इसको कॉपी करूँगा। कॉपी हो गया। अभी हम यहाँ पर जाके ये पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए एक एरो यहाँ पर आपको दिख रहा है, और आप जब भी ये टेक्स्ट को एडजस्ट करेंगे, कस्टमाइज करेंगे, उसके साथ ये एरो भी कस्टमाइज हो जाएगा। और यहाँ पर हम एक डेमो लिंक दे देते हैं जो बेसिकली मेरा गैलरी पेज होगा। गैलरी लिंक ऐड कर दिया और इसको बटन ओनली रखता हूँ। और अभी हम जाएंगे सेटिंग में। तो यहाँ पर ये फ्लिप इफेक्ट जो है ये मैं रहना देता हूँ, और यहाँ पर डायरेक्शन मैं कर देता हूँ राइट, ताकि ऐसे वो फ्लिप हो। और यहाँ पर थ्री डी इफेक्ट भी मैं ऑन कर दिया। अभी मैं जाऊँगा स्टाइल पर, और स्टाइल में पहला जो हमारा ये सर्कल है इसके सराउंडिंग एक बॉर्डर हम ऐड करेंगे, और बॉर्डर रहेगा 10 पिक्सल का। और यहाँ पर मैं जो कलर यूज़ करूँगा वो रहेगा येलो, और ये कोड मैं कॉपी करके रखता हूँ। इमेज का जो साइज़ है मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा सकता हूँ ताकि प्रोमिनेंट दिखे। और यहाँ पर ये जो टाइटल कलर है इसको मैं थोड़ा करूँगा वाइट। ओके, इसका फॉन्ट साइज ठीक है। अभी मैं जाऊँगा बैक पर, और बैक में भी हम एक बॉर्डर ऐड करेंगे 10 पिक्सल, और इसका कलर जो रहेगा वो रहेगा ब्लैक।
और यहाँ पर बटन का जो साइज़ है वो ठीक ही है। टाइपोग्राफी हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये जो बॉर्डर कलर है इसको कर देता हूँ ब्लैक, और यहाँ पर टेक्स्ट कलर जो है इसको भी कर देता हूँ ब्लैक। अभी हम टाइपोग्राफी को चेंज करेंगे तो यहाँ पर इसका डिफ़ॉल्ट जो वेट है इसको कर देता हूँ 600, 700। टेक्स्ट साइज थोड़ा सा बड़ा करूँगा, ओके। और यहाँ पर ये जो बॉर्डर विड्थ है मैं इसको थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, 4, ठीक है। और बॉर्डर रेडियस जो है इसको भी मैं 25 कर देता हूँ, ओके। और अभी ये जो बटन का होवर कलर है मैं इसको थोड़ा सा चेंज करूँगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, ये पहला बैकग्राउंड जो है इसको मैं कर दूंगा ब्लैक, और यहाँ पर ये टेक्स्ट कलर जो है इसको मैं येलो कर दूंगा। तो अभी ये ऐसे दिख रहा है। तो ये हमारा ये जो राउंड शेप का जो Flip box एलिमेंट है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, और इसमें थ्री डी इफेक्ट भी आपको दिखाई देगा, ये देखिए। और इसके एडवांस सेक्शन में दोस्तों वो सारे ऑप्शन मौजूद हैं जो एलिमेंटर के हर एक एलिमेंट में रहता है, और इसके हर एक ऑप्शन के ऊपर मैं एक पूरा वीडियो सीरीज बना के रखा हूं। अगर आपको लगे या फिर आपको जरूरत पड़े तो आप वो सीरीज देख सकते हैं, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको Elementor Pro के एक नए एलिमेंट के बारे में डिटेल में बताऊंगा। अगर आपने अभी तक Elementor Pro नहीं खरीदे हैं और खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वो मेरा एफिलिएट लिंक होगा। अगर आप उस लिंक से खरीदते हैं तो आपको एक भी पैसा ज़्यादा नहीं लगेगा और जो भी एग्जिस्टिंग ऑफर है वो भी आपको मिल जाएगा, लेकिन उससे इस चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट हो जाएगा। So thank you for that. अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि एलिमेंटर के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।